आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, हमें यहाँ क्वेश्चन गिवन है fill in the blank with the correct option. अब हमें सेंटेंस गिवन है children blank taught to honour other people's opinions. Options given है option A needs to be, option B need be needs be, option C given है need to be and option D given है नीड्स टू हैव। ठीक है फ्रेंड्स, सो हमें जो सेंटेंस गिवन है फ्रेंड्स इसका मीनिंग देखें तो बच्चों को समझाना चाहिए, समझाया जाना चाहिए या वो बच्चों को समझाया जाने की आवश्यकता है to honour other people's opinion, यानी दूसरे जो लोग हैं उनके जो ओपिनियंस है उनकी रेस्पेक्ट करना या फिर उनको ऑनर करना। ठीक है फ्रेंड्स, सो यहाँ पे क्या है, रिक्वायरमेंट है, यानी ये नेसेसरी है। ठीक है, तो यहाँ पे जो कंडीशन बन रही है वो क्या है, रिक्वायर्ड है, रिक्वायरमेंट की कंडीशन बन रही है। ठीक है फ्रेंड्स, तो रिक्वायरमेंट की कंडीशन बन रही है तो उस कंडीशन के लिए किसका यूज होता है, नीड का यूज होता है। ठीक है फ्रेंड्स, अब यहाँ पे देखो टीच टॉट टॉट, तो यहाँ पे मेन वर्ब की कौन सी फॉर्म का यूज कर रखा है, थर्ड फॉर्म का यूज कर रखा है। तो इसका मतलब ये जो सेंटेंस है हमारा फ्रेंड्स वो क्या है, पैसिव फॉर्म में है। किस फॉर्म में है, पैसिव फॉर्म में है। ठीक है फ्रेंड्स, अब नीड का, नीड के साथ में टू का यूज होता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो टू क्या है, इन्फिनेटिव है। तो इन्फिनेटिव को जब पैसिव फॉर्म में बदला जाता है तो क्या होता है फ्रेंड्स, उसके साथ में टू, फिर उसके बाद में बी का यूज किया जाता है और फिर उसके बाद में क्या किया जाता है, मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज किया जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, टू यूज किया जाता है, फिर बी का यूज करके मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज करते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, अब देखो जो चिल्ड्रन है वो हमारा सब्जेक्ट है और सब्जेक्ट हमारा क्या है फ्रेंड्स, प्लूरल है। सब्जेक्ट क्या है, प्लूरल है, प्लूरल सब्जेक्ट है। ठीक है फ्रेंड्स, तो उसके साथ में नीड्स का यूज नहीं होता, उसके साथ में किसका यूज होगा, नीड का यूज होगा। ठीक है फ्रेंड्स, एस या ई एस नहीं जुड़ेगा, केवल नीड वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज होगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो चिल्ड्रंस, तो हमारा जो सेंटेंस बन जाएगा चिल्ड्रन नीड टू बी। ठीक है friends, need to be, children's need, children need to be honour other people's opinion. So option C need to be इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब option ए के अंदर गिवन है नीड्स, तो नीड्स का यूज नहीं होगा, इसलिए ये option ए इनकरेक्ट है। यहाँ पे नीड्स भी गिवन है, तो यहाँ पे जो नीड है वो मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब की फॉर्म में यूज नहीं हुआ है, मेन वर्ब की फॉर्म में यूज हुआ है फ्रेंड्स। और मेन वर्ब की फॉर्म में भी इसका क्या हुआ है कि इसका इनकरेक्ट यूज हुआ है, यहाँ पे नीड का यूज होना चाहिए। सो option बी भी इनकरेक्ट है और यहाँ पे नीड्स टू हैव लिख रखा है, इसलिए option C भी इनकरेक्ट है। Option B, option C need to be is the correct answer of this question. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।